नमस्ते, मैं हूँ डॉक्टर सुरेश और टीचर एजुकेशन Simplified चैनल में आपका स्वागत है। यह वीडियो ब्लॉग के बारे में है। blogger.com इस वेबसाइट पर हम अपना फ्री ब्लॉग किस तरह से कर सकते हैं। ब्लॉगर एक फ्री टूल है गूगल की तरफ से। आप गूगल इस ब्लॉग को आप एक वेबसाइट की तरह देख सकते हैं। ये वेबसाइट ही है, होती है। इसमें आप फोटोज़, इमेजेस, लिंक्स और बहुत सारी जानकारी शेयर कर सकते हैं। तो आपको ब्लॉग क्यों बनाना चाहिए, खासकर जो टीचर्स है उनके लिए मैं बता रहा हूँ। जब हमें कुछ जानकारी स्टूडेंट के साथ शेयर करनी होती है तो हम या तो व्हाट्सएप का ग्रुप होते हैं वहाँ पर शेयर करते हैं, या फिर हम यूट्यूब पे वीडियो बनाते हैं उसकी लिंक शेयर करते हैं, या फिर गूगल क्लासरूम वगैरह यूज़ करके हम वहाँ पर रिसोर्सेज जो है वो शेयर करते हैं। वो रिसोर्सेज शायद हमने बनाए होते हैं या फिर किसी दूसरों ने बनाए होते हैं। जब हमें सारे रिसोर्सेज शेयर करते हैं तो टाइमलाइन में ये रिसोर्सेज कहीं खो जाते हैं। अगर हमें फिर से ढूंढना होगा तो हम ढूंढ नहीं पाते। तो अगर आप उस वो सारे रिसोर्सेस अपने ब्लॉग में रखते हो तो अपना आपका ब्लॉग आपके सारे रिसोर्सेस एक जगह पे रखता है, जिसका फ़ायदा होता है कि कभी भी किसी भी टाइम में जाकर आप आपके सारे रिसोर्सेस एक जगह पर पा सकते हैं। यही फ़ायदा हमें वेबसाइट से भी मिलता है, लेकिन वेबसाइट पे के लिए खर्चा आता है, एक्सपेंसिव टूल है, ब्लॉग फ्री में हो जाता है। अगर आप सोशल मीडिया पर आपके जो रिसोर्सेस होते हैं वो शेयर करते हैं तो वो पोस्ट में कहीं खो जाते हैं और कहीं हम गैलरी से डिलीट करते हैं तो वहाँ से भी कुछ इमेजेस होती है वो भी डिलीट हो जाता है, या फिर जो भी चैट होती है वहाँ से लिंक डिलीट हो जाते हैं। अगर हम फेसबुक इंस्टाग्राम पर शेयर करते हैं तो वहाँ पर इतनी सारी जानकारी होती है कि वहाँ पर भी आपके सारे रिसोर्सेज खो जाते हैं। अगर आप ब्लॉग बनाते हैं तो उसमें ये नुकसान नहीं होता, सारे रिसोर्सेस एक जगह पे होते हैं। ब्लॉग देखने के लिए आपके स्टूडेंट को कहीं पे भी लॉगिन करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे वेबसाइट देखते हैं उसी तरह से आपका ब्लॉग भी देख सकते हैं। अगर आप किसी दूसरे प्लेटफॉर्म पर आपकी सारे रिसोर्सेज शेयर करते हो तो वहाँ पर बाकी टीचर्स के भी रिसोर्सेस हो सकते हैं, जैसे गूगल क्लासरूम हो या फिर व्हाट्सएप ग्रुप हो, तो वहाँ पे भी दूसरे टीचर्स के भी रिसोर्सेस होते हैं, तो उसमें आपके रिसोर्सेस उसमें मिक्स हो जाते हैं और ये ढूंढना मुश्किल हो जाता है कि आपके रिसोर्सेस कौन से हैं। ब्लॉग में ये फ़ायदा है कि सिर्फ ये आप आप ही का ब्लॉग होगा, आप ही के सब्जेक्ट के लिए होगा, तो उसमें सिर्फ आप ही के रिसोर्सेस एक ही जगह पे होंगे। तो इसमें दोनों बेनिफिट्स आते हैं, सोशल मीडिया के भी और वेबसाइट्स के भी। वेबसाइट में जिस तरह की सारी जानकारी एक साथ होती है उसी तरह से सारी जानकारी ब्लॉग में भी एक साथ ही होती है, एक तरह का वेबसाइट ही है वो। और सोशल मीडिया का जो फ़ायदा है कि वहाँ पे हम कमेंट्स कर सकते हैं, स्टूडेंट्स अपने कमेंट्स बता सकते हैं, तो ब्लॉग में भी स्टूडेंट्स कमेंट्स कर सकते हैं, वो भी फ़ायदा इसमें है। तो दोनों फ़ायदे ब्लॉग में है। तो ब्लॉग एक फ्री वेबसाइट आप बोल सकते हैं उसको।
अगर आपको अच्छा ब्लॉग बनाना है तो आपको लिए आपका ब्लॉग जो एक सिंपल इंटरफेस होना चाहिए, वो आप ही को डिज़ाइन करना होता है, उसका कंटेंट ओरिजिनल होना चाहिए क्योंकि कॉपीराइट का इशू ना हो और स्टूडेंट्स को भी उसका फ़ायदा हो। टेक्नोलॉजी का यूज़ भी जितना ऑप्टिमम उतना ही करे, जितना ज़्यादा करे ना कम करे। और विजुअल जो उसके टेम्पलेट कलर डिज़ाइन वगैरह वो भी आपको अच्छे से डिज़ाइन करना है, वो सारा फ्रीडम आप ही को होता है जब आप ब्लॉग तैयार करते हो। जब आप बनाना चाहते हो ब्लॉग तो आपके लिए एक ईमेल ईमेल अकाउंट होना ज़रूरी है। अब मैं दिखा रहा हूँ कि ब्लॉगर में बनाना है तो उसके लिए जीमेल का अकाउंट होना बहुत ज़रूरी है। आपका पर्पज़ होना चाहिए कि किस लिए आप ब्लॉग बना रहे हैं। जैसे अगर आप लेखक है और आप चाहते हैं कि आपके सारे बुक्स के जो जानकारी एक ही जगह पे मिले स्टूडेंट्स को, तो आप का वो पर्पज़ है कि सारे बुक्स की जानकारी देना, या फिर आप चाहते हैं कि सिर्फ आप स्टूडेंट के साथ जो यूट्यूब के लिंक शेयर करते हैं उसकी एक जगह पे रखना है तो वो आप शेयर कर सकते हो। आपका एक टारगेट ग्रुप होना चाहिए, जैसे आपके जो स्टूडेंट्स है वो आपका टारगेट ग्रुप होगा और आपका जो सब्जेक्ट है उसके हिसाब से वो स्टूडेंट्स होंगे। आपके पास मटेरियल होना चाहिए पब्लिश करने के लिए जो ओरिजिनली आपका है। आप दूसरा कॉपीराइटेड मटेरियल यहाँ पे पब्लिश नहीं कर सकते क्योंकि ये पब्लिकेशन टूल है, तो सारे कॉपीराइट के लॉज यहाँ पर लागू होते हैं। आपको जो नेटिकेट्स होते हैं उसका भी ध्यान रखना होगा, आपको आपकी भाषा लैंग्वेज ठीक से इस्तेमाल करनी होगी। जो कम्युनिटी गाइडलाइंस होती है वो भी आपको ठीक से लिखना होगा और आपका कंटिन्यूसली आपको ब्लॉग बनाकर उसको कंटिन्यूसली यूज़ करना होगा। जो बातें ध्यान में रखनी है, एक तो कॉपीराइट मटेरियल आपको आप पब्लिश नहीं करना है कि नहीं तो आपका ब्लॉग भी बंद हो जाएगा, हो सकता है आपके अगेंस्ट कोई लीगल एक्शन भी ली जाए। जो साइबर लॉ है वो भी ठीक से पढ़िए और उसके बाद ही आप ब्लॉग की तरफ आइए, क्योंकि ये पब्लिश करना मतलब एक तरह से पब्लिकेशन ही है। तो शुरुआत करते हैं blogger.com से। ये सैंपल मैंने आपको दिखाया है, जो इसमें कुछ टर्म्स आप समझ लीजिए किस चीज़ को क्या कहते हैं। अगर आप ये ऊपर देखेंगे जहाँ पे ब्लॉग एड्रेस लिखा है Tilak conference dot blogspot dot in, तो ये उसका ब्लॉग एड्रेस है। ये जो एड्रेस है यही आपको शेयर करना होता है। जब भी आप किसी दूसरों के साथ शेयर करते हैं तो आपको ये एड्रेस स्टूडेंट को या को टीचर्स को या किसी को भी शेयर करना है तो यही करना है, यही आपको ध्यान में भी रखना है। उसके बाद ये जो conference at Tilak college of education लिखा है ये उसका टाइटल है ब्लॉग का। इसके बाद ये जो मैटर लिखा है इसको पोस्ट बोलते हैं। और अलग-अलग यहाँ पे आप देख रहे हैं total page views, blog archive, ये सारे गैजेट्स होते हैं। ये आप डिसाइड करते हो कौन से गैजेट्स कितने ऐड करने, ये सारे चॉइस आपके पास होते हैं।
और यहाँ पे एडिट ऑप्शन होता है जब आपका ब्लॉग तैयार हो जाता है। तो इसमें की जो सारी नीचे की जो पेज पर की चीज़ें हैं, जैसे कि ये टाइटल है, ये पोस्ट है, ये गैजेट्स, ये सारी चीज़ें आप एडिट या डिलीट कर सकते हैं, लेकिन ब्लॉग का एड्रेस आप एडिट नहीं कर सकते। जो आप पहली बार जो ब्लॉग का एड्रेस लेते हैं वही एड्रेस आपको आखिरी तक रखना होता है। अगर आपने ब्लॉग का एड्रेस बदल दिया तो पुराना वाला ब्लॉग हट जाएगा, वो कभी भी सामने नहीं आएगा। तो ये वेबसाइट मैंने ब्लॉगर ये जो ब्लॉग बनाया ये ब्लॉगर की वेबसाइट से बनाया है। तो चलिए देखते हैं कि इसको step by स्टेप कैसे बनाया जाता है। शुरुआत करते हैं रजिस्ट्रेशन ऑफ अ ब्लॉग। तो शुरुआत करते हैं, शुरुआत से हमें blogger.com सर्च करना है गूगल में। वहाँ से हम ये इस जगह पे आएंगे। यहाँ पे क्रिएट your blog पर क्लिक करने के बाद साइन इन करना है जीमेल से। साइन इन करने के बाद आपको पूछा जाएगा आपके ब्लॉग का टाइटल। तो टाइटल फिर से आपको दिखाता हूँ, कंफ्यूज नहीं होना है। ब्लॉग का टाइटल मतलब ये होता है conference at Tilak college of education. ये टाइटल अब ये हमसे पूछा गया है। आप ये ध्यान में रखिए, ब्लॉग एड्रेस और ब्लॉग टाइटल में कंफ्यूज ना हो। तो सबसे पहले पूछा जाएगा कि आपका ब्लॉग का एड्रेस, तो ब्लॉग का टाइटल क्या है, तो वो टाइटल वो होना चाहिए जो जो आपका कंटेंट है, उस टाइटल से आपका कंटेंट पता चले। साइंस एजुकेशन है या फिर रिसर्च पेपर्स है, रिसर्च मेथडोलॉजी है, सोशल स्टडीज़ है, लैंग्वेज है, ग्रामर है, जो भी आपका टॉपिक है वो यहाँ पर ब्लॉग का टाइटल होना चाहिए। उसके बाद आप नेक्स्ट पर क्लिक कीजिए। उसके बाद आपको पूछा जाएगा आपका ब्लॉग का एड्रेस क्या होना चाहिए। ब्लॉग का एड्रेस जो एड्रेस बार में दिखता है वो, तो ये ब्लॉग का एड्रेस आपको अवेलेबल होगा ही, इस तरह से कुछ बोल नहीं सकते, तो आपको यहाँ पे टाइप करके ट्राई करना होगा। आपको ध्यान में रखिए कि जो आपका कीवर्ड है, जो कंटेंट है, उसका कीवर्ड कहीं ना कहीं इस ब्लॉग एड्रेस में रिफ्लेक्ट होना चाहिए। ये एड्रेस हम एक ही बार ले सकते हैं, इसको हम बार बार बदल नहीं सकते। तो आपको एक ही बार लेना है, जो भी जैसे कि ज़्यादा बड़ा ना हो, ज़्यादा उसमें कंटिन्यूस स्पेलिंग भी नहीं आए ता, ताकि टाइप करने वाले के कोई मिस्टेक ना हो। तो ये आप छोटे से छोटा रखने का कोशिश करें और उसमें आपका टॉपिक भी रिफ्लेक्ट हो जाए। इस तरह से आपको उसमें ब्लॉग एड्रेस आपको उसमें निश्चित करना है। ये ट्राई करने के बाद अगर अवेलेबल होगा तो आपको ये मिल जाएगा, अगर नहीं होगा तो आपको फिर से बदलना होगा। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे अवेलेबल होता है तो इस तरह से आता है कि अवेलेबल है, तो आप नेक्स्ट पर क्लिक कर सकते हैं। ये यहाँ पर आप देखेंगे अब जैसे कि यहाँ पर हो गया है, ब्लॉग टाइटल हो गया है और एड्रेस हो गया है, तो अब उस पर हम लिखना शुरू करते हैं। उसके बाद ये विंडो सामने आएगी, यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस होगा। ये अब यहाँ पर हम ब्लॉग की पहली पोस्ट तैयार करने वाले हैं। जो भी हमें आर्टिकल लिखना है या जो चार बातें लिखनी है, लिंक शेयर करनी है, यहाँ पे करना है। तो इसके जो मेन विंडो है यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये पहला वाला एरो दिखा रहा है कि आपका ब्लॉग क्लिक करते तो प्रीव्यू हमारे ब्लॉग का आ जाएगा। पोस्ट है, अब यहाँ पे पोस्ट पर हमें क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पे अगर नीचे जाएंगे आप तो ये प्लस का साइन, इसका मतलब हमें क्रिएट करनी है न्यू पोस्ट। ये पहली पोस्ट है, तो इस पर क्लिक करने के बाद ये एक एम एस वर्ड जैसा कुछ डॉक्यूमेंट जैसा कुछ ओपन हो जाएगा, जिसमें टूल बार भी है अलग-अलग। यहाँ टाइटल में जो भी हम लिखने वाले हैं उसका टाइटल आप लिख लीजिए और उसके बाद उसका कंटेंट यहाँ नीचे आएगा, इस पेज पर आएगा। तो आप यहाँ पे लिखिए, टाइटल दीजिए, जैसे मैंने दिया जियोग्राफी ऑफ महाराष्ट्र। आपकी साइंस की कोई टॉपिक होगी, मैथ्स की होगी, जो भी टॉपिक होगी आपकी टॉपिक वहाँ आएगी, चैप्टर नंबर जो भी होगा, जिस तरह से भी आप देना चाहते हैं वहाँ आएगा। उसके बाद यहाँ नीचे आएंगे तो ये नीचे कंटेंट एरिया है। यहाँ पे एक्चुअली ये सफ़ेद रंग होने की वजह से आपको दिख, शायद दिख ना रहा हो, लेकिन यहाँ पे एक पेज है एम एस वर्ड जैसे। पहले देख लेते हैं कि क्या-क्या टूल्स यहाँ पे अवेलेबल है। जैसे कि यहाँ पर जो फॉन्ट साइज है वो नंबर्स में नहीं है, इस तरह से दी हुई है, सैम्पल लार्ज, लार्जेस्ट, नॉर्मल, इस तरह से दी हुई है। उसके बाद आते हैं, ये फॉन्ट भी कुछ लिमिटेड ही है, एम एस वर्ड जैसे ज़्यादा फॉन्ट नहीं है। ये फॉन्ट अवेलेबल है, आप उस पर क्लिक करके एक एक टेस्ट कर सकते हैं। इसके बाद में ये कलर्स आते हैं फॉन्ट के, ये अलाइनमेंट आ गई। हम यहाँ से हमारे पोस्ट में इमेजेस भी अपलोड कर सकते हैं। अपलोड की नॉर्मल प्रोसीजर है, जिस तरह से हम करते हैं उस तरह से। उसके बाद स्माइली भी हम इसमें इंसर्ट कर सकते हैं। बाकी के जो टूल है वो पैराग्राफ सेटिंग, अलाइनमेंट, इसी तरह से कुछ है। हम यहाँ पे जो भारतीय भाषा है वो भी ले सकते हैं कोई भी। इसलिए इसके लिए हमें पहले ये जो तीन डॉट्स है वहाँ पे क्लिक करने के बाद हम यहाँ नीचे आएंगे इनपुट टूल्स। तो यहाँ पे जैसे कि मैंने यहाँ पे मराठी सिलेक्ट किया है, जैसे मैंने मराठी सिलेक्ट किया तो यहाँ पर एम ये म आ गया मराठी का, तो मैं इस पर क्लिक करके मराठी टाइपिंग भी कर सकता हूँ। आप यहाँ पे हिंदी भी सिलेक्ट कर सकते हैं या कोई भी भाषा सिलेक्ट कर सकते हैं, बहुत सारी भाषाएं यहाँ पे उपलब्ध है। तो ये टूल बार के बाद हम साइड बार्स में आते हैं। साइड बार्स में हमें यहाँ पे ऑप्शंस आते हैं, लेबल्स।
लेबल्स मतलब टैग होते हैं, जो इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स होते हैं हमारे उस आर्टिकल के अंदर, हमारे उस पोस्ट के अंदर, उसके कीवर्ड्स हमें यहाँ पे टाइप करने हैं ताकि कोई गूगल में सर्च करेगा ये वर्ड तो आपका आर्टिकल वहाँ पे सामने आ सकता है। कॉमा करके हमें ये एक एक कीवर्ड देने हैं। उसके बाद नीचे आते हैं, ये हमें अभी जब हम पब्लिश करेंगे तो ऑटोमेटिकली उसी वक्त पब्लिश होना है या हमें शेड्यूल करना है तो हम ये भी कर सकते हैं। जैसे आपको कोई क्लास के लिए डिक्लेरेशन करना है या कोई क्वेश्चन पेपर यहाँ पे डालना है या फिर नोट डालने तो आपने मान लीजिए सैटरडे को किया तो आप चाहते हैं सोमवार को देखे तो आप यहाँ पे सोमवार की डेट डाल सकते हैं। तो सोमवार को जो भी आप चाहे टाइम उसी टाइम पर ऑटोमेटिकली ये पोस्ट पब्लिश हो जाएगी। आप अगर किसी के साथ शेयर करना चाहते हैं ये आर्टिकल तो ये लिंक यहाँ पर जनरेट हो सकती है। कभी कभी किसी पोस्ट के लिए यहाँ पे लोकेशन ज़रूरी होता है, जैसे अगर आप जियोग्राफिकल कुछ बता रहे हैं तो महाराष्ट्र के तो अगर लोकेशन लागू होता है तो आप यहाँ से लोकेशन भी सिलेक्ट कर सकते हैं। मान लीजिए आप हिस्ट्री में दिल्ली के मॉन्यूमेंट के बारे में बता रहे हैं तो आप वो मॉन्यूमेंट भी यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। सभी सभी पोस्ट के लिए लोकेशन देना ज़रूरी नहीं होता। ये सारे ऑप्शन है, हम यहाँ पे दे भी सकते हैं और ना भी दे सकते हैं। उसके बाद का सेटिंग आता है कि हम रीडर्स को कमेंट करना अलाउ करना है या ना अलाउ नहीं करना है। तो ये आपको सोचना है कि आप चाहते हैं आपके पोस्ट के ऊपर कमेंट आए या ना आए। अगर आप चाहते हैं स्टूडेंट वहाँ पर कमेंट करे तो ये आप यहाँ पे क्लिक कीजिए। तो ये टूल बार और साइड बार हो गया। उसके बाद यहाँ पे हम आते हैं, यहाँ पे जो ये आँख दिख रही है, ये ये प्रीव्यू का ऑप्शन है। जैसे कि ये ब्लॉग की पोस्ट मैंने टाइप कर दी है तो इसके प्रीव्यू के बाद इस तरह से ब्लॉग दिखने वाला है। आप देखेंगे कि ये एक वेबसाइट की तरह ही है। जैसे ये प्रीव्यू आता है तो यहाँ पे नीचे आपको एक प्रीव्यू का एक टूल बार दिखाई देगा। उसमें आप देखेंगे कि अगर हम यहाँ पे क्लिक करते हैं तो ये डेस्कटॉप कंप्यूटर वाला प्रीव्यू दिखाएगा। अगर आपके साइड में क्लिक करते तो टैब वाला दिखाएगा। अगर यहाँ पे करते तो मोबाइल वाला प्रीव्यू दिखाएगा कि ये सेम ब्लॉग अलग अलग प्लेटफॉर्म पे किस तरह से दिखेगा। ये रोटेशन या फिर जूम आउट जूम इन कर सकते हैं। ये हो जाने के बाद आप क्लोज करें। क्लोज करने के बाद अब ये आर्टिकल तैयार हो गया है, ये सैंपल ही लिखा है मैंने। अगर आप इसमें क्लिक करके जिस तरह से एम एस वर्ड में टाइप करते हैं उसी तरह से यहाँ करना है। आपका अगर आर्टिकल पूरा हो चुका है तो आप यहाँ पे ये पब्लिश के ऊपर, ये पब्लिश का साइन है, इसके ऊपर कर रहे किए तो ये आर्टिकल पब्लिश हो गया है। तो इस तरह से आर्टिकल पब्लिश हो गया है और वो यहाँ पर इस तरह से अपीयर होगा। यहाँ पे पूरी लिस्ट आती है, ये जो है ये लिस्ट है सिर्फ, तो यहाँ पे लिस्ट आएगी। तो इस तरह से हम आर्टिकल इसमें ऐड कर सकते हैं। अब जब हम एक ही पेज पर अलग अलग आर्टिकल ऐड करते हैं तो एक के नीचे दूसरा इस तरह से अपीयर होते हैं, तो ये स्क्रॉल बहुत ज़्यादा करना पड़ता है। अगर आप चाहते हैं कि एक टैब की तरह ही बाजू में दिखे अलग आर्टिकल तो आप यहाँ पे ऐड न्यू पेज कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स को स्क्रॉल करके नीचे जाने की ज़रूरत नहीं, वो साइड में ही पेज टू दिखेगा तो वहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। तो आप पेज पर क्लिक कीजिए, उसके बाद ये प्लस साइन है, यहाँ पे प्लस साइन पर ऊपर क्लिक करने के बाद इस तरह से न्यू पेज आ जाएगा और उस, उसके ऊपर फिर आप ये अपना आर्टिकल लिख सकते हैं और आपको पता है कि ये आगे आर्टिकल किस तरह से लिखना है और किस तरह से पब्लिश करना है। प्रीव्यू इस तरह से आता है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये पेज आ गया और यहाँ पे ये आर्टिकल भी आ गया है। अब याद रखिए आपका ये ब्लॉग एड्रेस है, ये आपको ध्यान में रखना है और यही सबको देना है, यही आपको रेफर करना है, क्योंकि जब ब्लॉग नया होता है तो ये अगर गूगल सर्च में टाइप करते तो शायद ये ब्लॉग सामने नहीं आता है जब तक उसको अच्छे से व्यूज़ ना आ जाए, ये गूगल सर्च में नहीं दिखाई देता है। तो आप मैन्युअली टाइप करने होगी या फिर ये लिंक आपको शेयर करने होगी। ये जब ब्लॉग डिज़ाइन आप कर रहे हो तो आप लैपटॉप ही करें, स्मार्टफोन पे ना करो, वहाँ पे बहुत छोटा इंटरफेस होता है तो वहाँ पे हमें लिखने में दिक्कत हो सकती है। इस तरह से हमारा ब्लॉग पोस्ट तैयार हो गया, पेज भी तैयार हो गया। अब इसका बाकी का जो डिज़ाइनिंग है वो किस तरह से करते हैं, हम उसी इंटरफेस में है, वहीं पर है हम जहाँ से हमने पोस्ट क्रिएट की थी, वहीं पर हमें ये स्टैट दिखाई देता है। अब मैंने ये जो इमेज डाली है ये मेरा पुराना वाला ब्लॉग है, उसका सारा डिटेल हमें ब्लॉग में दिखाई देता है, तो ये नए ब्लॉग का नहीं है। मान इसमें पूरा डिटेल देख, देख, देखने को मिल सकता है कि हमारे ब्लॉग को कौन से ब्राउज़र से कितने लोगों ने कौन से देश से देखा है। उसके बाद आएंगे लेआउट में, यहाँ से हमें डिज़ाइन करना है। जैसे हम प्लेस होल्डर्स होते हैं पावर पॉइंट में, उसी तरह से ये प्लेस होल्डर्स है। ये हम ऊपर नीचे सिंपली ड्रैग एंड ड्रॉप करके रख सकते हैं, ऊपर नीचे कर सकते हैं। और उस प्लेस होल्डर का नाम भी वहाँ पे दिया हुआ है, जैसे अबाउट मी है, मतलब जो हमारे खुद के बारे में वहाँ पर होगा। उसके बाद में ब्लॉग की पुराने सारे आर्टिकल की लिस्ट यहाँ पर होगी, अगर टैग्स दिए तो वो यहाँ पे होगी। इस तरह से हम इस ब्लॉग का डिज़ाइन बदल सकते हैं, इसको उठाकर इधर उधर नीचे किधर किधर भी रख सकते हैं। तो ये पूरा डिज़ाइन हम हम खुद, हमें खुद करना होता है। उसके नीचे के अगर टैब देखते हैं तो वहाँ पे आता है थीम। थीम्स में अलग अलग सैम्पल्स, कलर, डिज़ाइन वहाँ पे दिए हुए हैं। आप देखिए कौन सा आपके कंटेंट को सूट करता है, नहीं तो आपको मैनुअल भी उसमें डिज़ाइन कर सकते हैं। उसके बाद सेटिंग में आपको ज़रूर देखना है। सेटिंग में आइए, वहाँ पे ब्लॉग एड्रेस देखिए, ये जो ब्लैक ब्लॉग का एड्रेस है वो ध्यान में रखिए, कॉपी पेस्ट करके रखिए, यही आपका यही आपका आपको शेयर करना है।
तो ये सारी सेटिंग होने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जितने आप एक ही लॉगिन आईडी से बहुत सारे ब्लॉग बना सकते हैं। हर एक ब्लॉग अलग अलग दिखेगा, उसकी पोस्ट अलग अलग आएगी, उसका ब्लॉग एड्रेस भी अलग अलग आएगा। लेकिन आपको मैनेज करने के लिए एक ही पेज पर आपको दिखाई दे सकते हैं। ये ये बेसिक्स है आपके ब्लॉग के जो मैंने बनाए उसके ये बेसिक्स है। तो इस तरह से ये ब्लॉग पूरी तरह से तैयार हो गया है। इसके बाद ये ध्यान में रखिए, आपका सेटिंग पूरा हो गया तो आप साइन अप कर लीजिए। अब ब्लॉग तैयार हो गया और आर्टिकल भी दो पब्लिश हमने कर दिए हैं। तो देखते हैं कि अब नेक्स्ट टाइम हम जब लॉगिन कर रहे हैं तो किस तरह से करेंगे। ये आपको ब्लॉग एड्रेस जो है वो आपको ध्यान में रखना ही है। अगर आप सीधे से ओपन कर सकते तो ठीक है, नहीं कर सकते तो blogger.com पे जाइए और वहाँ से साइन इन कीजिए। blogger.com पे जाकर साइन इन करना है गूगल के अकाउंट के साथ। उसके बाद आपको ये लिस्ट दिखेंगे यहाँ पर आर्टिकल्स के। आपका ब्लॉग नहीं ओपन होगा, आप ब्लॉग के डैशबोर्ड में आएँगे। तो यहाँ पे आने के बाद आपको ये लिस्ट दिख रही है, जो आर्टिकल है उसको हम पोस्ट बोलते हैं। ये पोस्ट यहाँ पर दिखेंगे आपको। आप यहाँ पे उसको एडिट कर सकते हैं, डिलीट भी कर सकते हैं, प्रीव्यू देख सकते हैं, उसके टैग चेंज कर सकते हैं। और अगर आपको चेंज करना है तो आप एडिट के ऊपर यहाँ पर अगर जिस आर्टिकल को एडिट करना है उस पर आप क्लिक करें तो उसको हम उसको हम एडिट भी कर सकते हैं, डिलीट भी कर सकते हैं। अगर नहीं, अगर आपको नया आर्टिकल ऐड करना है, पोस्ट ऐड करनी है तो आप इस प्लस के साइन के ऊपर क्लिक कीजिए तो आप नए आर्टिकल के लिए पेज ओपन हो जाएगा। आपको पता है किस तरह से फिर आर्टिकल लिखा जाता है। इस तरह से हम ब्लॉग बनाकर उसको फिर से एडिट भी कर सकते हैं। तो इस तरह से ब्लॉग का ये पूरा step by step demonstration मैंने दे दिया है। जब आप करने लगेंगे तो आपको ये बहुत ही आसान लगेगा। आपको बेसिकली एम एस वर्ड अगर आता हो और पावर पॉइंट आता हो तो आपको ब्लॉग बनाना कुछ भी मुश्किल काम नहीं है। इस तरह से ब्लॉग बनाइए, अगर आपको अच्छा लगता है तो आप दूसरे टीचर्स के साथ भी शेयर कीजिए। वीडियो तक वीडियो को अंतिम तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।